सुधीर जैंसेट एक जानी मानी कंपनी है ते इस कंपनी ने पूरे पारत वीच अपनी वड़ी शाक बना ले है आज सुधीर जैंसेट वलो महाली विच कस्टमर मीट करवाएगे जिस विच नमे जैंसेट नो लॉंच किता गया इस मौके कमिस इंडिया लिमिटिर ते सुधीर पावर लिमिटिर दे प्रबंद खाजर सानो ना क्या के नमा लॉंच किता जैंसेट पलूशन फ्री है ते इस दी आउटपुट भी वदिया है इस जैंसेट विच सत पॉइंट पंच किलोवाट्स लाके साथ सो पंजा किलोवाट्स अक उपलब दे ते इस खास मौके ते शिरी अश्वनी बाली एवीपी मार्किटिंग नोर्थ जोन ते शिरी कमल जोशी स्टेट सेल्स मेनेजर पंजाब ने इस डीजी सेट दिया होर विशेशता मारे जान करवायां उना क्या के CPCB 4 प्लस दिया होर विशेशता मारे डीजी सेटां दी शुराद दे दुरान अते पारत सरकार द्वारा जारी किते गए नमेन नेमा दे अंसार अते 212 दोजार तेई तो परवावी संशोधित डीजी सेटां दे निकासी मापद गंडा दे नालहां ते जिते कार्बन, डायकसाइड, नाइट्रोजन, आकसाइड, सल्फर आकसाइड अते मौतल की ते कणा दे पदर काट तो काठाना ते काले तु एनू नहीं चाट दे जो के वायू मंडल एक खतरनाक है ए वातावरन अनुकूल डीजी सेट आना ते हुन आज हमें बड़ी खुशी है कि 16 अक्तूबर वाले दिन हमने दूसरा नराता है और हमने आज अपना CPCB 4 प्लस सुधीर कमिंस का डीजी सेट लांच कर दिया है, जिसमें आपको लिटरली जीरो स्मोक, इट इस ए स्मोक फ्री डीजी सेट जो उसमें अमिशन के लेवल्स हैं वो जो Government of India ने fix करे हैं as per their guidelines उससे भी कम है, विच मींस कि अगर धुएं का जो लेवल है, जैसे हम बोलते हैं कि आज pollution 200 पार कर गया, 200 पार कर गया, 300 पार कर गया, NCR दिली में या हमारे पंजाब में, ये जो धुएं फैकता है, जनेरेटर ये उससे भी कम लेवल का धुएं फैकता है, विच मींस ये जो एन्वायरमेंटल में जो pollution है, ये उससे भी कम pollute करता है, ये एन्वायरमेंटल फ्रेंडली है, हमने वो जनसेट लाँच किया है, और इसमें जो हमारा सबसे बड़ा जो हाथ जाता है, वो कमिस इंडिया जो हमारे चैनल पार्टनर है, विने अ performance भी जो norms की requirement है, उस performance को meet करते हैं, fuel consumption lowest है, fuel consumption CPCB2 से भी lower side में है, इसका service period बढ़ाया गया है, जो पहले service period 300 गंटे, 200 गंटे का था, that has gone up, some ratings में 500 hours है, some ratings में 750 hours है, एपार्ट फ्राम ब्वारेंटी आसवासन scheme भी launch की हुई है, तो जनसेट में जो आपको warranty 2 year और 5000 आर्स की मि करते हैं you get warranty of five year or five thousand hours whichever is earlier and last but not the least आपने genset का def को थोड़ा maintain करना है उसकी quality को maintain करना उसके level को maintain करना है so that cpcb4 plus के norms जनसेट एक्षीव करें ये यूरिया को इसका को कॉलिटिटिव के तेस्का जो आई-एस लेवल है वो है ट्रिपल टू-7-1 आपने ट्रिपल-2-7-1 का डेफ़ीड ढलना है एक यह जो quality के लिए है जैसे हम बोलते हैं कि जी ISO 8528, ISO 3046, जो जैंसेट के या इंजन के होते हैं, ऐसे डेफ का है, आपने सुना होगा कि जो टाटा के जो ट्रक्स चल रहे हैं, जो BS6 के जो ट्रक्स हैं, उसमें डीजल के साथ साथ डेफ भी डलता है, तो यह वही वाला डेफ है, जो हर पेट्रोल प में कमिन्स इंडिया में आया था, और हमारा टाइब कमिन्स के साथ 1973 में हुआ था, अभी मैंने जैसे डिरिंग दी प्रेजेंटेशन भी बताया, आज सुधीर पावर ग्रूप के, सुधीर ग्रूप के, पचास साल पूरे हो गए हैं, और पचास साल की हमारी एस्सोशेशन कमिन्स के साथ है, as channel partners, we are channel partners, कमिन्स manufacture the engines and we manufacture the gensets, ये कमिन्स हैं? अब बताएंगे, कमिन्स इंडिया ने शिर्फ सुधीर के साथ टाइप रखता है, अमरा जो कमिन्स में टाइप, जो है, हमारा तीन जीओ ये में, तीन जीओ ये में एक जैक्सन है, एक पहरी का है, एक दूसरे OEM है क्योंकि हर जगा पहुंचना बड़ा मुश्कल है क्यों से बात सब लोग जानना चाहेंगे 125 का रेट्स में CPCB2 और CPCB4 में कितना फरक निकलेगा सर रेट्स का ऐसा है जब हम CPCB2 और CPCB4 प्लस की बात करते तो जैसा मैंने अंदर वी बताया था आपको CPCB2 के साथ RECD लगानी है आपको dual fuel लगानी है जब आप वो RECD लगाते हैं तो रेट अल्मूस्ट बराबर हो जाते हैं सोलर जो है एक limited source of power है उससे आप जो heavy machines हैं जैसे motors हैं बड़े-बड़े air conditioning plants हैं वो नहीं चला सकते हैं आप light and fans जरूर चला सकते हैं but you are 100% right कि आप जो है non conventional source of energy की तरफ government जा रही है या पूरा world ही जा रहा है बड़ जब आपको एक bulk में power चाहिए सो किलो वाट अब पांसो किलो वाट हजार किलो वाट तो you have to have a prime power which should be strong enough to take that load उसके लिए diesel density एक option है और दूसरा जो यह four plus के जो norms आए हैं इसमें जो pollution level जैसे मैंने पहले ही कहा कि zero smoke level इसका जो zero smoke level है इसके उपर तो कोई norm आई नहीं सकता यह सबसे lowest level आ चुके हैं अब इसके बाद तो hydrogen cell आएगा जिस पे already काम शुरू हो चुका है कमिन्स विल भी फर्स कंपनी जो आज पिछले आठ साल से hydrogen cell पे काम कर रही है और वो hydrogen cell के आटो मुबील और कार्स कमिन्स ने बना भी लिए हैं अब वो power generation में आने में पांसाल साल साल दस साल लगेंगे जब वो आएगा तो hydrogen cell हो जाएगा which will be a clean and neat and clean energy सब का बहुत बहुत धन्यवाद